जैसा कि आप जानते हैं, दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल के अरेस्ट की न्यूज़ ने पूरे देश को हिलाकर रखा हुआ है। ब्लेम गेम के बाहर आकर तस्वीर देखें तो ये एक बहुत बड़ी बात हो जाती है कि देश के एक चीफ मिनिस्टर सलाखों के पीछे हैं, वो भी उस देश में जो वर्ल्ड में सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, जहां चुनाव की तारीखें पास आते हुए सभी पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा चुनाव कैंपेनिंग हो रही है। वहीं दूसरी तरफ अरविंद केजरीवाल को सीएम की कुर्सी से हटाने के लिए रोज कोर्ट में कोई ना कोई प्रोसीडिंग देखने को मिल रही है। एक बार फिर दिल्ली High Court ने अरविंद केजरीवाल को सीएम पद से हटाने के केस की सुनवाई की है, जिसमें जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद पिटिशनर को लेकर सख्त होते हुए नजर भी आ रहे हैं और यहां तक कि सुनवाई के दौरान जस्टिस प्रसाद ने पिटिशनर को वार्न करते हुए बहुत फटकारा भी है। इस बीच अरविंद केजरीवाल की तरफ से लगातार बयान आ रहे हैं कि वे सीएम की कुर्सी नहीं छोड़ेंगे, मतलब वे रेजिग्नेशन नहीं देंगे। अगर बात करें आम आदमी पार्टी की, तो पार्टी के लिए चिंताएं खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। लिकर के इस मामले में अब सीएम अरविंद केजरीवाल के पर्सनल सेक्रेटरी विभव कुमार और एमएलए दुर्गेश पाठक को भी ईडी द्वारा समन्स भेजे जा चुके हैं। आपको बता दें कि ये वही केस है जिसमें पार्टी के बड़े नेता मनीष सिसोदिया, संजय सिंह, सत्येंद्र जैन और अरविंद केजरीवाल जेल जा चुके हैं। हालांकि संजय सिंह को बेल देकर Supreme COURT के द्वारा राहत दी गई है। इसी बीच दिल्ली High Court में एक रिट फाइल हुई है जिसमें बेसिकली दिल्ली के सीएम को रिमूव करने की मांग रखी गई है। आपको बता दें कि अभी तक दिल्ली कोर्ट में दो और पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल हो चुकी है जिसमें ये सेम मांग कोर्ट के सामने रखी गई है। पहले दो केस को एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस मनमीत प्रीतम सिंह अरोरा की डिविजनल बेंच द्वारा सुना गया था। अगर अभी रिसेंट केस की बात करें तो आप चौंक जाएंगे ये देखकर कि फॉर्मर आम आदमी पार्टी एमएलए संदीप कुमार ने दिल्ली High Court में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल करते हुए दिल्ली चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल को सीएम पद से हटाने की मांग की है। पिटिशन फाइल करते हुए कुमार High Court से प्ली करते हुए कहते हैं कि वो एक जिम्मेदार नागरिक है। अरविंद केजरीवाल अगर सीएम की सीट से रेजिग्नेशन नहीं दे रहे हैं तो उसका रीजन है बीजेपी और आम आदमी पार्टी में हो रही खींचतान। पर इस बीच दिल्ली एनसीआर की पब्लिक क्यों अफेक्ट क्यों होना पड़ रहा है। आगे बढ़ते हुए कुमार ने ये भी कह दिया कि वैसे भी दिल्ली एनसीआर पर 60% कंट्रोल सेंट्रल गवर्नमेंट का है और बाकी स्टेट गवर्नमेंट का। इस कंडीशन में अगर सीएम अपनी ड्यूटी ढंग से नहीं कर पाएंगे तो ये कंट्रोल पूरा का पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में चला जाना चाहिए। सिर्फ यही नहीं, कुमार ने इसको अपना कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी बताया है। जी हाँ, आपने सही सुना। He stated, right to have a government in accordance with the constitution is a constitutional right of every citizen and voter. I am an electoral voter citizen of NCT of Delhi and therefore have a constitutional right to have a government as provided by the constitution, and anything otherwise violates my constitutional right to have a representative government with the chief minister at the head of the council of ministers to aid and advise the lieutenant governor. इस पर जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद काफी नाराज हो गए और कहा कि अगर पहले भी दो public interest litigation chief justice के बेंच के सामने गई है तो ये केस भी उनके सामने ही जाना चाहिए। He stated, since similar petitions have already been disposed of by a division bench headed by acting Chief Justice Manmohan, the matter must also be listed before the same bench. इसके साथ जस्टिस प्रसाद कहते हैं कि रिट में कोई भी रेलेवेंट कॉज ऑफ एक्शन नहीं दिख रहा है और ये रिट पब्लिक इंटरेस्ट मोटिवेटेड नहीं बल्कि पब्लिसिटी इंटरेस्ट मोटिवेटेड है। पिटिशनर को खूब फटकारते हुए जस्टिस प्रसाद ने कहा भी, heavy fine should be imposed on you. आपको बता दें कि इसके अलावा पहली public interest litigation Surjit Singh Yadav द्वारा फाइल की गई थी, जिसमें ये दावा किया गया था कि दिल्ली से सरकार चलाना सीएम केजरीवाल को मुश्किल होगा, वे वहां से अपनी सारी ड्यूटीज फुलफिल नहीं कर पाएंगे जो एक चीफ मिनिस्टर को करनी चाहिए। The plea stated that the respondent number 4, Arvind Kejriwal, has virtually forfeited his office as a chief minister of account of being arrested, and as he is in the custody, he has disabled himself from performing the duties and responsibilities of being a public servant, and as such, he ought not to continue as a chief minister. साथ ही पिटिशनर ने कोट किया that such a situation is against the ethos of criminal jurisprudence. हालांकि इस मामले को दिल्ली High Court की डिविजनल बेंच ने डिसमिस कर दिया, ये कहते हुए कि ऐसा कोई लॉ नहीं है जिससे ये कहा जा सके कि अरविंद केजरीवाल को ये आदेश दिया जा सकता है कि उन्हें दिल्ली के सीएम के पद से हटना ही पड़ेगा। ये काम एग्जीक्यूटिव और प्रेसिडेंट का है। अगर उन्हें ऐसा लगा कि किसी स्टेट की स्टेट गवर्नमेंट अपनी सरकार चलाने में फेल हो रही है, तब इस सिचुएशन में उस स्टेट के अंदर वे प्रेसिडेंट रूल इम्पोज कर सकते हैं। इसमें कोर्ट कुछ इंटरफेयर नहीं कर सकती। The bench stated, if there is a constitutional failure, president और governor will act on it. Is there any scope for judicial interference in this? The LG is examining the issue. It will go to the president. It belongs to a different wing. There is no scope for judicial interference in this. दूसरा पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन हिंदू सेना के नेशनल प्रेसिडेंट विष्णु गुप्ता द्वारा फाइल किया गया था और इसमें भी यही मांग रखी गई थी कि दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल को अपनी कुर्सी से हटा देना चाहिए। विष्णु गुप्ता के काउंसिल कहते हैं कि after the arrest of Kejriwal on March 21, there is an absolute lack of government in the national capital. A constitutional deadlock has been created after the arrest. High court की बेंच ने फिर से कोर्ट किया कि अभी तक ऐसा कोई लॉ नहीं है जिससे अरविंद केजरीवाल को सीएम पद से हटाया जा सके। हालांकि ये सही बात है कि जुडिशियल कस्टडी से सरकार चलाना मुश्किल हो जाएगा। The bench stated, this is a practical issue, not a legal issue. We won't go into this. We will declare that the government is not functioning. Governor is fully competent. He does not need our guidance. There is a discretion to take the call. Let's not anticipate that they won't discharge their functions. We can't venture into this. इसी बात को आगे बढ़ाते हुए दिल्ली High Court bench chief justice कहते हैं कि इस मुद्दे पर बात करने की और एक्शन लेने की पावर दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर वीके सक्सेना के पास है और उनके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर के पास भी। The bench stated, constitutional morality will be considered by LG. He will consider it and the PM. They are the authorities. Everything cannot be done by the courts. We don't administer the state. Next time there is a war with a neighboring country, you will say, this matter will reach a right conclusion.
हालांकि ये कहना मुश्किल है कि ये कोर्ट में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन या रिट फाइल करने का सिलसिला अभी कब रुकेगा। कोर्ट ने इस पॉइंट पर साफ कर दिया है कि किसी भी पर्सन को रिट करने से नहीं रोका जा सकता है, ये हर किसी का राइट है। यहाँ तक तो की हमने कोर्ट्स की बात, तो आइए देखते हैं कि इस पर बाकी सबका क्या कहना है। सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली High Court के रिटायर्ड जज आर एस सोधी की। जस्टिस सोधी कहते हैं कि जेल से सरकार चलाने का तो कोई ऑप्शन होना ही नहीं चाहिए। He stated, One cannot leave it to the whims and fancies of superintendents in jail and rely on exchanging a piece of paper here and a piece of paper there. In such a scenario, you expose matters of state importance to other inmates. फिर पीडीटी आचार्य ने भी, जो कि लोकसभा के फॉर्मर सेक्रेटरी जनरल है, अरविंद केजरीवाल के एक्शन को खूब क्रिटिसाइज किया है। वे कहते हैं, There certainly are challenges such as presiding over confidential meetings and discussing matters with officials. Expert की मानी जाए तो अरविंद केजरीवाल को अपना शॉर्ट टर्म सक्सेसर अपॉइंट करना चाहिए और खुद रेजिग्नेशन देना चाहिए। जेल से छूटकर अरविंद केजरीवाल कभी भी सीएम की कुर्सी पर वापस बैठ सकते हैं। अब तक आम आदमी पार्टी की बड़ी नेता आतिशी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कई बार कहा है कि चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल रेजिग्नेशन नहीं देने वाले हैं। वहीं दूसरी ओर अरविंद केजरीवाल के जेल जाने के बाद उनकी वाइफ सुनीता केजरीवाल भी अब मीडिया के सामने आम आदमी पार्टी के साथ साथ उन्हें भी रिप्रेजेंट कर रही है। तो इसी बीच कई लोगों द्वारा अटकलें लगाई जा रही है कि हो सकता है कि सुनीता केजरीवाल को सीएम की सीट मिल जाए। देखते हैं कि इस मामले में आगे क्या होता है। आप भी अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। एंड तब तक के लिए कीप फॉलोइंग LawChakra.